नमस्कार सौकेत आपका आप देख रहे हैं पूरा दिन हर खबर मैं हूँ आपके साथ विवेक शुकला कल्यान कानपुर के कल्यानपुर में प्रपल मडर से संसनी फैल गई इस घटना में एक यूवक ने पतनी और दो बच्चों को मौत के खाट उतारा है हत्या के बार अपने भाई को इसकी सूचना भी दी गई कल्यानपुर थाना श्रितर के डिवनिटी अपाइटमेंट की पूरी घटना है इस घटना के बाद पुलिस मौके बर पहुँची है जाज परतार जा रही है और क्यों अपनी पतनी और दो बच्चों को मारा गया इस बात की जानकारी अब जुटाई जा रही है तस्वीर आपको रिखा रहे हैं जाज परतार पुलिस करती हुई प्रपल मडर से इलाके में संसनी फैल गई पतनी समें दो बच्चों की खत्या करती गई और ये हत्यार क्यों की गई है अब इसकी जानकारी पुलिस ले रही है श्याम तेवारी हमारे साथ जुड़ रहे हैं से श्याम क्या वज़ए सामने आ रही है इस खूखार वारदात की ज़िए आपको बता दें जो जो हत्यारा पती है ये खुट डाक्टर है मैं आपको लोग रहा हूं श्याम तेवारी हमारे साथ असीम अरुन्द साथ जुड़ गए है कानपूर पुलिस कमिशनर असीवरुन जी बहुत स्वागत आपका जी उत्ता प्रदेश उत्राखन में ये बड़ी घटना सामने आई है तीन लोगों की अत्या कर दी गई क्या जानकारी आप तक पहुंची है सर ये गटना लगब साड़े पांच बजे पुलिस के संजान में आई जब डॉक्टर सुनील कुमार है उनके भाई में उनके फोन पर मेसेज किया कि सुनील पुलिस को इंफॉर्म कर दो डिप्रेशन में मैंने डॉट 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 डॉटर सुशील की पत्नी और बेटा बेटी की जब फिर पुलिस को तुरंट इंफॉर्म किया पुलिस की सभी तीम्स पहुंची है मैं और मेरे और अधिकारी पी पहुंचे महां पे जो इंपॉर्टन्ट एविडेंस में अवी तक मिली है एक तो जो मेसेज किया गया डॉ पर सुनील को और दूसरा घटना सल पे एक डायरी मिली है जिस परीब बीस पेज में नोट लिखा है बड़े बड़े अक्षरों में तो आच्छी नोट चोटा है जिसमें कुछ बातें इस तरह की लिखी हैं कि यह डॉक्तर सुशील दौरा अपने बच्छों को मारा गया है और मुक्ती भी जा रही है इस तरह की कुछ नहीं किसी बाते हैं जी और उसके बाद से डॉक्तर सुशील वहां से लापताश है जी तो जो नॉमल इंस्टिगेटर प्रोसेस है फॉरेंसिक एजामिनेशन उनरा वो तो किया ही जा रहा है लेकिन बड़ा काम इस से नहीं है कि दॉक्तर सुशील को तलाशा जाए और इसके लिए हमें टीम लगा रखी है जी और उनको तलाश रहे हैं सर अभी कहां तलाश की जा रही है क्या कानपुर में तलाश हो रही है और दूसर सवाल है मेरा इसमें जुड़ा हुआ कि कैसे इस वारदात को अंजाम दिया गया या और दोनों बच्चों की भी लाशें बैट पे मिली है और उनके ऊपर ऐसे खोन बहने का निशान तो नहीं है तो अभी कहना मुश्किल है लेकिन सुबफ़ता उनको बेहुश किया गया है और उसके बाद गला दवाया गया है ऐसी कुछ तमाब नहीं हो सकती है लेकिन अभी कि इसमें कुछ तोर पर मैं कुछ नहीं कहना चाहूं बिल्कुल सर एक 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 आखरी सवाल कि पुलिस की जांच के इसी एंगल पर है कि हत्या की डिप्रेशन में आकर या कोई और वजह भी हो सकती उस पर भी जांच चल रही है जो अभी तक प्रारंबिक स्रबूत है मैंने आपसे वो शेयर की अभी निशकर्श नहीं शेयर किया मैंने जी और कोई भी अच्छी विवेचना सभी संभावनाओं को निगाह में रखके चलती है यह भी चल रही है जी बहुत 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 धन्यवाद हमारे साथ उनने के लिए और यह मैतपूर जानका ही देने के लि परताल कर रही है आरोपी ने वकाइदा इस पूरे घटना को अंजाम देने के बाद अपने डॉक्टर भाई को मेसेज किया और अब तैकिका जारी आरोपी फरार है तलाश की जा रही है शियाम आपका ही बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बहुत धन्यवाद जानकारी देने के लिए